वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, exam preparation के यूट्यूब चैनल पर मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPCS 2024 और ro/aro के लिए हम लोग टॉप थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज़ सॉल्व कर रहे हैं। वैसे तो ये प्री एग्ज़ाम के लिए मैंने शुरू किया था, जो पीसीएस होने वाला था, अब एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुका है, लेकिन ये क्वेश्चंस आपको दोनों ही एग्ज़ाम में हेल्पफुल रहेंगे। और जो बच्चे न्यू हैं उनकी जानकारी के लिए बता दूं, ये क्लास डेली रात को नौ बजे आती है। तो अगर आप जीएस सेक्शन को कंप्लीट करना चाहते हैं विद प्रैक्टिस तो आपको ये नौ बजे वाली क्लास देखनी है और इसके साथ साथ दोपहर एक बजे जीएस वाली क्लास देखनी है। तो चलिए आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ज्योग्राफी के बाद हम लोग साइंस के क्वेश्चन हल कर रहे हैं, जिसमें 120 प्रश्न ऑलरेडी हम लोगों ने कर लिए हैं। अगर आपने उन क्वेश्चंस को नहीं देखा है, चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप विजिट करेंगे आसानी से मिल जाएगी, उन क्वेश्चंस को भी ज़रूर देख लें। चलिए आज का जो पहला प्रश्न है उसमें पूछा गया है which of these is और are related to female reproductive system. तो जो महिला की प्रजनन प्रणाली होती है उससे संबंधित क्या-क्या है। पहला दिया गया है मेनार्क, सेकंड है मेंस्ट्रुएशन, थर्ड है एस्ट्रोजन और फोर्थ है एडम्स एप्पल। इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में वन टू थ्री दिया गया, अर्थात मेनार्क, मेंस्ट्रुएशन और एस्ट्रोजन। एडम्स एप्पल होता है बॉयज़ में, आपने देखा होगा गले के पास आपको दिखता होगा उभरा हुआ पैटर्न, वो क्या होता है एडम्स एप्पल बोलते हैं उसको, या कंठ बोलते हैं, हिंदी में कंठ समझ में आ गया होगा। अब ये तीनों है क्या जो इस टर्म्स दिए गए हैं, ये आपके लिए समझना थोड़ा मुश्किल है। जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ईजी होता है, बट मैं आपको एक कॉमन लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँगी और आप सभी को समझ में आएगा ये क्या है। तो समझिए कि जो फीमेल्स का रिप्रोडक्टिव फेज़ होता है वो कब से स्टार्ट होता है, जब से प्यूबर्टी स्टार्ट होती है, अर्थात 10 से 12 साल की उम्र में ये प्यूबर्टी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर इसके स्टार्ट होने के साथ फीमेल में क्या होता है, ओवा का प्रोडक्शन होने लगता है। एक ओवम हर मंथ रिलीज़ होता है। जब बर्थ होती है गर्ल चाइल्ड की तब इनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन प्यूबर्टी के साथ साथ मेनोपॉज तक के लगभग लाखों की संख्या में ख़त्म हो चुके होते हैं, लेकिन हर मंथ एक ओवम रिलीज़ होता है। अब ये क्या होता है, ये एग है या फिर इसको ओवम बोलते हैं। अगर स्पर्म आकर के फर्टिलाइज करता है, जब ये रिलीज़ होता है तो फिर क्या होगा, बेबी का फॉर्मेशन होगा, एम्ब्रियो या जाइगोट बनेगा। अगर नहीं फर्टिलाइजेशन होता है तो इसके रिलीज़ होने के बाद तो क्या होगा कि जो ये मेंस्ट्रुएशन वाला टर्म है ये समझिए, जो यूट्रस होती है उसकी थिकनिंग बनती रहती है, उस पर ब्लड की एक लेयर बनती रहती है और हर 28 टू 30 डेज़ के बाद क्या होता है, ये जो इनर लाइनिंग है वो क्या होती है, ब्लीडिंग के माध्यम से बाहर निकल जाती है, इसको मेंस्ट्रुएशन कहते हैं। और जब पहली बार ऐसी प्रोसेस होती है तो इसे मेनार्क बोलते हैं। दोनों टर्म क्लियर हो गए होंगे। और ये हार्मोन है फीमेल का जो एस्ट्रोजन है, इतना समझ में आपको आ गया होगा।
तो यही इसमें प्रोसेस बताई गई है। मेनार्क क्या थी, मेंस्ट्रुएशन क्या है, एस्ट्रोजन क्या है, मैंने आपको समझा दिया है। क्लियर हो गया होगा, ऑप्शन बी राइट होगा इस क्वेश्चन का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन को सीधे रक्त प्रवाह में छोड़ती हैं, इसलिए इन्हें डक्टलेस ग्लैंड कहते हैं। सेकंड है, किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तनों को हार्मोन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। थर्ड, इन हार्मोनों का उत्पादन पिट्यूटरी ग्रंथि नामक अंतःस्रावी ग्रंथि से स्रावित दूसरे हार्मोन के नियंत्रण में होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही दिए गए हैं? देखिए इसमें सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं, ऑप्शन बी राइट होगा। ऐसा क्यों है समझिए। जो एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं, एक तो एक्सोक्राइन ग्लैंड होती हैं, दूसरी एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं, और कुछ मिक्स्ड भी होती हैं, जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों होती हैं, जैसे कि पैंक्रियाज के बारे में आपने सुना होगा। तो एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती हैं इनमें कोई नलिका नहीं होती, इसीलिए इनको डक्टलेस बोलते हैं। और ये रक्त प्रवाह मतलब ये अपना हार्मोन जो रिलीज़ करती हैं वो रक्त के माध्यम से बॉडी में पहुंचता है। पहला स्टेटमेंट सही हो गया। अब देखिए जो एडोलेसेंस की एज होती है, अर्थात जो परिवर्तन हो रहा होता है बच्चे से युवा अवस्था में, जो परिवर्तन होता है किशोरावस्था में, वो एडोलेसेंस की एज होती है और ये हार्मोन द्वारा कंट्रोल किया जाता है। कैसे? आपने मेल्स में और फीमेल्स में भी देखे होंगे, जो मेल और फीमेल के जो लक्षण होते हैं, जो करेक्टर आते हैं, वो इन्हीं हार्मोन्स की वजह से होते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। थर्ड है जो इनका रेगुलेशन है, कितना हार्मोन सिक्रीट करना है, कब कौन सा हार्मोन सिक्रीट होना है, कब किसको रोकना है, बॉडी को किस हार्मोन की नीड है, ये सब मास्टर ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, ये कंट्रोल करती है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। वन ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, मैच करना है, एक तरफ हार्मोन्स हैं और ये किस तरह के हार्मोन्स हैं या कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं ये पूछा गया है। तो हार्मोन्स में टेस्टोस्टेरोन है, सेकंड एस्ट्रोजन है, थर्ड अग्नाशय या फिर पैंक्रियाज है, फोर्थ थायराइड है, फिफ्थ एड्रिनल या फिर अधिवृक्क है। अब इसमें देखिए सेकंड जो लिस्ट है इसमें इंसुलिन का उत्पादन पूछा गया कहाँ से होता है, थायरोक्सिन का प्रोडक्शन, एड्रेनालिन का प्रोडक्शन, फोर्थ है पुरुष हार्मोन, मेल हार्मोन इनमें से कौन सा है और फीमेल हार्मोन। देखिए अगर आपको ये क्वेश्चन टफ लग रहे हैं ना तो ये बिल्कुल भी टफ नहीं है, प्रश्न आते हैं यहाँ से, आपको पढ़ना पड़ेगा, स्टेटमेंट वाइज आपको दिखेंगे या फिर मैच द फॉलोइंग में ही दिखेंगे। अब प्रश्नों की प्रकृति यही है, तो अगर आपको लग रहा है ना कि पेपर टफ है तो पिछले पेपर्स उठा करके देख लीजिए, आपको लेवल्स पता चल जाएगा कि सेम ही है, बिल्कुल भी चेंज नहीं। ऐसे क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर रहेंगे तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। अब देखिए जो टेस्टोस्टेरोन दिया गया है, ये देखिए ये एक तरह का पुरुष हार्मोन है, मिल गया। एस्ट्रोजन तो अभी मैंने बताया था फीमेल हार्मोन है, दो क्लियर हो गए। पैंक्रियाज से इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है। देखिए पैंक्रियाज जो है या अग्नाशय जो है मिक्स ग्लैंड है, इसमें देखिए तीन तरह की सेल्स मिलती हैं, अल्फा, बीटा और गामा। कौन कौन सी हैं? अल्फा, बीटा और एक है गामा। ठीक है, ये चीज़ें समझ में आ गई। अल्फा सेल्स, बीटा सेल्स और ये हैं। जो अल्फा सेल होती हैं ये ग्लूकेगॉन का प्रोडक्शन करती हैं। किसका? ग्लूकेगॉन का।
जो बीटा सेल्स हैं ये करती हैं इंसुलिन का, किसका? इंसुलिन का प्रोडक्शन करती हैं। तीसरा जो गामा सेल्स होती हैं ये इन दोनों को नियंत्रित करती हैं, रोकने का कार्य करती हैं सिक्रीशन का, तो ये रेगुलेट करती हैं गामा सेल्स। अब देखो, अब मैंने बता दिया ना ग्लूकेगॉन, इंसुलिन और जो ये गामा सेल्स हैं इनको रोकने का कार्य करती हैं। तो अब याद रहेगा कि इनसे कौन-कौन से हार्मोन सिक्रीट होते हैं। समझ में आ गया? तो पैंक्रियास से इंसुलिन का प्रोडक्शन हो गया, थायराइड से थायरॉक्सिन का होता है, इसका सिक्रीशन बढ़ जाता है या घट जाता है। आपने देखा होगा घेंगा इसी की वजह से तो होता है, ये भी एंडोक्राइन ग्लैंड है। फिर है अधिवृक्क, अधिवृक्क अर्थात एड्रिनल, एड्रिनल से एड्रेनालिन होता है। कौन सा? एड्रेनालिन। इसका बहुत बड़ा रोल है आपकी बॉडी में, क्विक एक्शन लेने के लिए ये प्रेजेंट होता है हमारी बॉडी में, या इमरजेंसी हार्मोन भी इसको बोलते हैं। तो मैंने सारे मैच करा दिए हैं। अब आप इसका राइट आंसर देखेंगे तो हो जाएगा सी, ऑप्शन सी राइट होगा। वन ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला स्टेटमेंट है, ध्वनि की तरह प्रकाश को प्रसार के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है। सेकंड स्टेटमेंट है, मानव कान के लिए श्रव्य आवृत्तियों की सीमा लगभग 20 से बीस हज़ार हर्ट्ज होती है। थर्ड है, ध्वनि का लाउडनेस ध्वनि उत्पन्न करने वाले कंपन के आयाम पर निर्भर करता है। फोर्थ है, आवृत्ति ध्वनि की तीक्ष्णता या पिच को निर्धारित करती है। कौन से स्टेटमेंट इसमें करेक्ट दिए गए हैं? देखिए इसमें सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट सही है, लेकिन फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि देखिए ध्वनि की तरह प्रकाश को दिया गया प्रसार के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि गलत है। ध्वनि को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। तो जिस भी ऑप्शन में टू, थ्री और फोर दिया गया वही हमारा आंसर राइट हो जाएगा। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है डी, ऑप्शन डी राइट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वन ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है और इसमें पूछा गया कौन से स्टेटमेंट इनकरेक्ट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है, केवल पशु कोशिकाओं में गुणसूत्र होते हैं जो पादप कोशिकाओं में अनुपस्थित होते हैं। सेकंड है, मनुष्यों में प्रत्येक कोशिका में सामान्य रूप से कुल छियालीस या तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है। और इसका राइट आंसर, माफ़ कीजिएगा इसमें पूछा गया कौन सा गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला स्टेटमेंट गलत है। केवल पशु कोशिकाओं में नहीं, जो प्लांट्स सेल्स होती हैं उनमें भी क्रोमोसोम होते हैं। आपने देखा होगा जेनेटिक्स में जो भी बच्चे साइंस के रहे उन्हें पता होगा, आपने टेंथ तक तो साइंस पढ़ी ही है, जेनेटिक्स वाला मेंडल वाला आपने चैप्टर जब पढ़ा था तो उसमें पढ़ा होगा कि इनमें भी क्या होता है, जो प्लांट्स होते हैं उनके सेल्स में भी क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गई कि पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड सही है कि मानव में तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। तेईस जोड़े अर्थात संख्या में कितने होंगे, ये अगर ट्वेंटी थ्री पेयर्स हैं तो संख्या में हो जाएंगे छियालीस, कितने हो जाएंगे टोटल फोर्टी सिक्स। ठीक है, ये याद रहेगा। तो ऑप्शन राइट हो जाएगा ए।
अब देखिए आगे के प्रश्न हैं 126 से लेकर के 141 तक प्रश्न, जो अक्सर करके एग्जाम में आते हैं और बहुत से बच्चे मुझे कमेंट कर रहे थे कि मैम ऐसे क्वेश्चन को हल करवा दीजिए। देखिए यहाँ पर एक कथन दिया गया, दूसरा उसका कारण है। अब यहाँ पे चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, लेकिन एग्जाम में अब देख रहे हैं ऊपर नीचे करके इनका अरेंजमेंट जो है अलग रहता है, लेकिन आप देखिए इसमें क्या क्या ऑप्शन दिए गए हैं, उनके साथ हम लोग चलेंगे। पहला स्टेटमेंट है जब अभिकथन और कारण दोनों सही हैं और कारण अभिकथन की सही स्पष्टीकरण है। सेकंड में दोनों सही होंगे लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं करेगा कारण। तीसरे में ए सही होगा लेकिन आर गलत होगा और चौथे ऑप्शन में ए गलत है और आर सही है। इन्हीं को हम लोग देखते हुए आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए वन ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, उसको देख लेते हैं। इसमें देखिए पहला कथन है कि वायुमंडलीय ऑक्सीजन के साथ फास्फोरस के संपर्क को रोकने के लिए इसे पानी में संग्रहित किया जाता है और इसका कारण है क्योंकि फास्फोरस एक बहुत ही प्रतिक्रियाशील गैर धातु और हवा के संपर्क में आने पर आग पकड़ लेता है। बताइए कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन फिर से दे भी दिए गए हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि क्या है, कथन सही दिया गया, कारण भी सही है और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोनों कथनों को ध्यान से पढ़िए और फिर से स्टेटमेंट के अनुसार उत्तर देना है। तो एसर्शन है, एक धातु की छड़ जो इमारत से ऊंची होती है उसके निर्माण के दौरान इमारत की दीवारों में स्थापित की जाती है। सेकंड, इसका कारण दिया गया है क्योंकि यह इमारत को बिजली के प्रभाव से बचाने के लिए ज़मीन पर बिजली के आवेश के हस्तांतरण के लिए आसान मार्ग प्रदान करता है। बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, कथन सही है, कारण भी सही है और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला कथन देखिए, CO2 का उपयोग अग्निशामक यंत्रों में होता है। इसका कारण दिया गया है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड को सिलेंडर में संपीड़ित किया जा सकता है। बताइए कौन से स्टेटमेंट करेक्ट होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कथन दोनों सही है लेकिन कारण सही नहीं दिया गया है। मतलब कथन कारण दोनों सही हैं लेकिन कारण इसकी व्याख्या नहीं करता। क्यों समझिए। देखिए जो CO2 है इसका फायर एक्सटिंग्विशर में प्रयोग होता है, अग्निशामक यंत्रों में प्रयोग होता है। ऐसा क्यों होता है कि देखिए जो कार्बन डाइऑक्साइड है थोड़ी हैवी होती है ऑक्सीजन के कंपेयर में, और ये क्या करती है, जो आग पकड़ती है ऑक्सीजन तो इसको कवर करने का, जब इसमें अग्निशामक यंत्रों में यूज़ करते हैं CO2 का, तो ये इसकी तरफ, इसके ऊपर एक चादर की तरह फैल जाती है जिसकी वजह से आग बुझ जाती है। तो ये रीज़न है, ना कि का कथन भी सही दिया गया है और कारण भी सही है, लेकिन रीज़न क्या होगा वो मैंने आपको बता दिया है, इसलिए ऑप्शन बी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दोनों कथनों को ध्यान से पढ़िए फिर से, और सेम क्वेश्चन चल रहे हैं अभी 141 तक सीरीज यही चलेगी। अगला प्रश्न देखिए, कथन दिया गया है, सलाह दी जाती कि कभी भी जलते या सुलगते कोयले की आग वाले कमरे में न सोएं। इसका कारण दिया गया है, इन ईंधनों का अधूरा दहन कार्बन मोनोऑक्साइड गैस देता है, जो बहुत ही जहरीली गैस होती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कथन और कारण दोनों सही दिए गए हैं। कभी भी जलते या सुलगते कोयले की आग में कमरे में नहीं जाना चाहिए या नहीं सोना चाहिए, क्योंकि देखिए यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड ये जहरीली होती है, सांस घुटने लगती है, दम घुटने लगता है, इसलिए यही रीज़न दिया गया है और दोनों ही स्टेटमेंट सही है, कारण भी सही है और सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, सामान को खींचने में आसानी के लिए अक्सर उसे पहियों से बांधा जाता है और इसका कारण है क्योंकि रोलिंग घर्षण फिसलने वाले घर्षण से कम है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आपको कथन कारण दोनों सही दिए गए हैं और कारण सही व्याख्या करता है। अर्थात क्या होता है, जो रोलिंग होता है, रोलिंग क्या करता है, जो फ्रिक्शन फोर्स है उसको घटा देता है, इसलिए रोल करना ज़्यादा इजी होता है स्लाइड करने से। इसीलिए देखते हैं सामान को ले जाना इजी हो जाता है जब उसमें रोलर्स या पहिया लगे होते हैं खींचने में, इसीलिए आपका ऑप्शन यहाँ पर ए राइट होगा। वन थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, दोनों कथनों को ध्यान से पढ़िए और फिर से उसका उत्तर देने की कोशिश कीजिए। पहला कथन है, प्रोटीन वाले खाद्य पदार्थों को अक्सर बॉडी बिल्डिंग फूड कहा जाता है। इसका रीज़न दिया गया है क्योंकि हमारे शरीर के विकास और मरम्मत के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए राइट होगा, दोनों ही कथन कारण सही दिए गए, सही व्याख्या भी कर रहा है कथन। प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग फूड है क्योंकि हमारी बॉडी में जो टूट फूट है, कोई ग्रोथ है, उसके लिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। तो आपकी वृद्धि के लिए अगर प्रोटीन की कमी होती है तो बच्चों का जो विकास है वो रुक जाता है। बॉडी में कोई टूट फूट है, मरम्मत होनी है तो प्रोटीन अगर आपकी बॉडी को सही से नहीं मिल रहा तो भी, अब ये आप जो जिम जाने वाले लोग हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि वो लोग प्रोटीन बहुत लेते हैं, क्योंकि देखिए जो एक्सरसाइज करते हैं, मसल जो रप्चर होती हैं उनको रिकवर करने के लिए वो प्रोटीन लेते हैं। इसीलिए बॉडी बिल्डिंग फूड है, आपकी बॉडी को ग्रोथ भी देता है और उसकी मरम्मत भी करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option A. One thirty second question है, दोनों कथनों को ध्यान से पढ़ें। कथन देखिए, बैक्टीरिया हमारे लिए उपयोगी और हानिकारक दोनों हो सकते हैं। सेकंड है, इसका कारण लैक्टोबैसिलस जीवाणु दही निर्माण के लिए इसको बढ़ावा देता है और दूध में द्विगुणन करता है और इसे दही में परिवर्तित करता है। इसका राइट आंसर देखिए हो जाएगा, दोनों सही है, लेकिन कारण ऐसी व्याख्या नहीं कर रहा कि देखिए जो दही जमाने में लैक्टोबैसिलस यूज़ होता है इस वजह से हानिकारक या लाभदायक है। बैक्टीरिया हम लोगों ने पढ़ा है, बैक्टीरिया से कुछ डिजीज़ भी होती हैं और कुछ अच्छे भी हैं। डिजीज़ हमने पढ़ी थी, ट्यूबरकुलोसिस पढ़ी है ना, तो क्या हो रहा है, ये हानिकारक हो गए। लेकिन कुछ जीवाणु ऐसे हैं, कुछ बैक्टीरिया ऐसे जैसे दही वाला बैक्टीरिया हमारे लिए फ़ायदेमंद है। दही खाते कौन सा, लैक्टोबैसिलस वाला, जो कि दही निर्माण को बढ़ावा देता है। पर ऐसा कोई रीज़न नहीं कि इस कारण से ऐसा होता है कि हानिकारक है या फिर लाभदायक है। तो दोनों सही दिए गए स्टेटमेंट और रीज़न, लेकिन सही व्याख्या नहीं करता, इसलिए ऑप्शन बी राइट होगा।
वन थर्टी थर्ड क्वेश्चन है, इसका देखिए कथन दिया गया, हैजा सामान्य जुकाम, चिकन पॉक्स और तपेदिक संचारी रोग हैं, अर्थात कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं। इसका कारण ये है, ये सूक्ष्म जीव रोग हैं जो एक संक्रमित व्यक्ति से एक स्वस्थ व्यक्ति में फैल सकते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। ये जितने भी दिए गए इसमें डिजीज़, कॉलेरा है, कॉमन कोल्ड है, चिकन पॉक्स है, ट्यूबरकुलोसिस है, सभी कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, एक से दूसरे में फैलती हैं। और इसका रीज़न भी यही क्योंकि ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होते हैं और ये इतने सूक्ष्म होते हैं कि खांसने, छींकने से, टच करने से इधर उधर बहुत जल्दी फैल जाते हैं और दूसरे जो स्वस्थ लोग होते हैं उनको बीमारी फैला देते हैं। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, कॉमन फ्लू जो है, कोल्ड है, अक्सर करके किसी एक को होता है दूसरे को हो जाता है। और आप लोग कोविड टाइम में तो बहुत अच्छे से देख चुके हैं, किसी एक को हो रहा था दूसरे को कितनी जल्दी फैल रहा था। तो कैसे बचाव किया जाता है, दूरी ज़रूरी है, हाइजीन मेंटेन करना ज़रूरी है। और जैसे भी ऐसे पर्सन हैं जिनको ये हुई है कम्युनिकेबल डिजीज़, उनको थोड़ा प्राइवेसी दी जाए, मतलब थोड़ा हाइजीन मेंटेन करके उनको अलग रखा जाए। वैसा अलग नहीं रखा जाए कि बिल्कुल वो अपसेट हो जाए, डिप्रेशन में चले जाए कि हमको अकेले ही छोड़ दिया, टीबी दे दिया तो टीबी या हो गई, मतलब ट्यूबरकुलोसिस हो गई तो उनको कोई इतनी बड़ी बीमारी हो गई कि वो बच नहीं सकते। हर चीज़ का क्योर है, क्योर करने के लिए आपको जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको ज़रूर फॉलो करने होते हैं। तो ये कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस से क्वेश्चन काफ़ी आते हैं, मैं पढ़ा चुकी हूँ। अगर आपने क्लास नहीं देखी है तो साइंस वाली क्लास ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिना उबाले पॉश्चरीकृत जो दूध है इसका सेवन किया जा सकता है। इसका कारण है जो पॉश्चराइज्ड मिल्क है ये हानिकारक रोगाणुओं से मुक्त होता है। बताइए कौन सा आंसर राइट होगा? और इसका आंसर राइट होगा ऑप्शन ए। देखिए जो पॉश्चराइज्ड मिल्क है वो बिना बॉयल किए भी यूज़ किया जा सकता है। क्यों? अब ये समझिए, क्योंकि इसमें जो पॉश्चरीकृत दूध होता है, पॉश्चराइजेशन की जो प्रोसेस होती है, उससे जो हानिकारक रोगाणु हैं वो ख़त्म हो चुके होते हैं। तो जो पैकेट वाला आप लोग दूध लाते हो बिना बॉयल किए भी पी सकते हो। क्यों? ऐसा होता है कि दूध को अचानक से बहुत हाई टेम्परेचर पे हीट किया जाता है, फिर अचानक से उसे ठंडा कर दिया जाता है, जिसकी वजह से उसके अंदर जो हानिकारक जीवाणु होते हैं या रोगाणु होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और आपके लिए हानिकारक नहीं होता है। तो पैकेट वाले मिल्क पे आप देखेंगे वहाँ पे लिखा भी होता है पॉश्चराइज्ड मिल्क, ये आपके लिए नुकसानदायक नहीं है। कथन कारण दोनों सही है और कारण सही व्याख्या भी करता है। वन थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन है, दोनों कथनों को ध्यान से पढ़ें और निम्नलिखित में से सही विकल्प चुनें। कथन है टेफ्लॉन का उपयोग बर्तनों पर नॉन स्टिक परत के लिए किया जाता है। इसका कारण दिया गया क्योंकि टेफ्लॉन अन्य प्लास्टिक की तुलना में अधिक सस्ता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कथन सही दिया गया कि टेफ्लॉन का उपयोग कैसे करते हैं, नॉन स्टिक परत के रूप में बर्तनों में किया जाता है कोटिंग के लिए, लेकिन टेफ्लॉन अन्य प्लास्टिक की तुलना में अधिक सस्ती है, ऐसा गलत दिया गया है, इसलिए ऑप्शन सी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोडियम धातु को केरोसिन में संग्रहित किया जाता है क्योंकि, कारण दिया गया है, सोडियम धातु बहुत प्रतिक्रियाशील है या ऑक्सीजन और पानी के साथ तीव्रता से प्रतिक्रिया करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो देखिए इसका कथन और कारण दोनों सही है और इसका जो स्पष्टीकरण है वो भी सही दिया गया कि सोडियम जो मेटल है इसको केरोसिन में स्टोर करके रखा जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होती है और ये क्या करती है, ऑक्सीजन और पानी के साथ तीव्रता से प्रतिक्रिया कर लेती है, इसलिए ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, एलईडी धीरे धीरे पसंदीदा प्रकाश स्रोत बन रहे हैं, ऐसा क्यों है? कारण दिया गया, वे पारंपरिक बल्बों की तुलना में अधिक चमकदार होते हैं। इसका बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट दिया गया है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी राइट होगा, ए सही है किंतु आर गलत है, ऐसा क्यों है? इसका कारण क्यों गलत दिया गया समझिए, जो एलईडी लाइट होती है ये लेस इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं, इसलिए पसंद पसंदीदा स्रोत बन गए हैं, ठीक है। और ये क्या होते हैं, इनकी जो लाइफ टाइम है या लाइफ स्पैन है इसकी बात करें तो ये जो नॉर्मल जो फ्लोरेसेंट बल्ब यूज़ किए जाते हैं उनसे ज़्यादा होती है लाइफ टाइम, इसलिए ये ऐसा रीज़न दिया गया है, ऐसा असर्शन दिया गया है। तो कारण गलत हो जाएगा और कथन सही, ऑप्शन सी राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए, टिन के डिब्बे में जो भोजन के भंडारण के लिए उपयोग किए जाते हैं और ये लोहे पर टिन को विद्युत प्रतिकरण करके बनाया जाता है। इसका कारण दिया गया क्योंकि टिन लोहे की तुलना में कम प्रतिक्रियाशील है, इस प्रकार भोजन लोहे के संपर्क में नहीं आता और ख़राब होने से बच जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण सही स्पष्टीकरण देता है कथन का। नेक्स्ट है कथन, आम नमक जब आसुत जल से भंग हो जाता है तो एक अच्छा संवाहक बन जाता है। इसका कारण दिया गया है क्योंकि डिस्टिल्ड वाटर या आसुत जल बिजली का अच्छा संवाहक होता है। इंग्लिश में देख लीजिए अगर हिंदी में नहीं समझ आया है। एसर्शन है, common salt when dissolved in distilled water makes it a good conductor. इसका रीज़न दिया गया है distilled water is good conductor of electricity और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ए सही है किंतु आर गलत दिया गया है। जो डिस्टिल्ड वाटर है ये गुड कंडक्टर नहीं होता है इलेक्ट्रिसिटी का, तो ऑप्शन सी राइट होगा। कॉमन सॉल्ट जब देखेंगे डिसॉल्व किया जाता है डिस्टिल्ड वाटर में तब ये एक अच्छा कंडक्टर बन जाता है। आज के सेट का लास्ट क्वेश्चन है, कथन है ध्वनि तरल पदार्थों में संवहन नहीं कर सकती है। इसका कारण दिया गया है क्योंकि ध्वनि की गति ठोस माध्यम में सबसे अधिक होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देखिए असर्शन गलत दिया गया है लेकिन इसका कारण सही है। जो ध्वनि है ये सॉलिड में बहुत अच्छे से संवहन करती है, अर्थात बहुत क्विकली इसमें मूव कर पाती है, ट्रेवल कर पाती है। उसके बाद आप देखेंगे लिक्विड, फिर गैस में। तो पहला स्टेटमेंट जो है वो असर्शन ही गलत दिया गया है, जबकि इसका कारण सही है कि ध्वनि की गति ठोस माध्यम में सबसे अधिक होती है।
तो ये साइंस के हमने कुछ क्वेश्चन देखे जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों के मिक्स क्वेश्चन हैं। तो अगर इन क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, मैं एक्सप्लेनेशन भी बहुत अच्छे से दे रही हूँ। किसी भी क्वेश्चन में समझ में नहीं आया है, कोई प्रॉब्लम है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप अपने सुझाव भी मुझे कमेंट करते रहिए। बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे, लेकिन जैसे ही डेट बढ़ गई ना तो अब आप लोग फ्री हो गए हो, क्लासेस हमें लग नहीं रहा, आप लोग सही से देख नहीं रहे हैं और कमेंट्स भी आपके बहुत कम आने लगे हैं। तो पढ़ते रहिए, टाइम नहीं वेस्ट करिए। जो समय था वो निकल गया, आपको अच्छा मौका मिला है फिर से पढ़ने का। और ऐसे ही और क्वेश्चन के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। ऐसे ही और क्वेश्चन के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना है। मैं मिलती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।